चौथी बैठक दिल्ली में हुई थी, इसमें उस वक्त Nitish Kumar ने स्पष्ट किया था कि भाई देखिए अभी बैठक कितनी आप कीजिएगा, आप पहले सीट शेयरिंग कर लीजिए तब बैठक कीजिए। और अब ये बैठक यदि होने जा रही है तो एक तो बात है कि उस दिशा में सीट शेयरिंग की दिशा में कुछ बात आगे बढ़ेगी।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar एनडीए से अलग होकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती देने के लिए तमाम विपक्षी पार्टियों को एकजुट किया, एक मंच पर वो, वो सभी को बुलाने की कोशिश की, हालांकि इसमें सफल भी हुए, लेकिन अब बात कन्वेनर को लेकर के अटकी हुई है। एक बार फिर इंडिया अलायंस की जो है डिजिटल के माध्यम से बैठक होने वाला है, तो क्या कल की बैठक में Nitish Kumar के संयोजक को लेकर के सब कुछ क्लियर हो जाएगा? इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए हैं Bihar के जाने माने पत्रकारों में से एक Arun Pandey सर।
हम्म, बहुत धन्यवाद।
इस इन सब इन सब चीज़ों को कैसे देख रहे हैं?
हाँ।
लगता है कि कल सब कुछ फाइनल हो जाएगा, Nitish Kumar संयोजक बन जाएंगे?
देखिए, अब वो कल के बैठक की एजेंडा नहीं मालूम हमको, जो आपकी सूचना है कि कल इसी तरह की एक बैठक पिछले सप्ताह भी होने की चर्चा हुई थी, चर्चा तो हुई, हालांकि उसके बाद कांग्रेस ने एक्सरसाइज किया है जो महागठबंधन में, मतलब जो इंडिया घटक दल में शामिल नेता नेता हैं, पार्टियां हैं, उनके एक एक करके नेताओं से बात की, उसमें Bihar के राजद के नेताओं से बात की, आज सपा के नेताओं से बात हो रही है, पिछले दिन आपके नेताओं से बातचीत हो रही थी।
हम्म, हम्म,
तो सीट शेयरिंग को लेकर पार्टी टू पार्टी बात हुई थी। अब जो आपकी खबर है कि कल साढ़े ग्यारह बजे इंडिया घटक दल के और वो सभी सीनियर्स लीडर लाइक यहाँ से Nitish Kumar या उनके जो प्रतिनिधि होंगे, लालू प्रसाद या उनके प्रतिनिधि होंगे, और इस तरह से जो यदि सभी शीर्ष नेताओं की बैठक हो रही है तो एक तो एजेंडा है कि पिछले चार महीने से ये इंतज़ार हो रहा है कि नीतीश जी ने जो एक पहल की थी, सारे भाजपा विरोधी दलों को एकजुट किया था, patna में पहली बैठक बुलाई, अब तो इंडिया मोर्चा बन गया, लेकिन उसका पीएम का चेहरा कौन होगा, उसके संयोजक कौन होंगे, ये तय नहीं हुआ।
हम्म, हम्म, हम्म,
और यदि तो की चाहत रही है कि Nitish Kumar पीएम मटेरियल हैं, पीएम का चेहरा उन्हें बनाया जाना चाहिए, और पार्टी की तरफ से लगातार ये कहा जाता रहा कि सीट शेयरिंग को लेकर बहुत देर हो रही है, ये जल्द से जल्द करना चाहिए। जो चौथी बैठक दिल्ली में हुई थी, इसमें उस वक्त Nitish Kumar ने स्पष्ट किया था कि भाई देखिए अभी बैठक कितनी आप कीजिएगा, आप पहले सीट शेयरिंग कर लीजिए तब बैठक कीजिए। और अब ये बैठक यदि होने जा रही है तो एक तो बात है कि उस दिशा में सीट शेयरिंग की दिशा में कुछ बात आगे बढ़ेगी। अब कन्वेनरशिप की बात है, मुझे लगता है कि कन्वेनर तय होंगे या फिर पीएम का चेहरा कोई तय होगा। अब सवाल उसका है, क्या वही कन्वेनर महागठबंधन की ओर से, इंडिया घटक दल की ओर से पीएम का चेहरा होगा, भी सवाल उठेगा। और फिर जैसा नीतीश जी हमेशा कहते रहे हैं कि भी ना पीएम के चेहरा हैं ना पीएम के दावेदार हैं। तो ऐसी स्थिति में अब जो कल बैठक हो रही एक उस दिशा में एक सकारात्मक पहल होगी, ये उम्मीद की जानी चाहिए। लेकिन आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग ट्वीट आया है bihar के भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी का। इसके पहले दूसरे मंत्री संजय झा का भी आया था कि मेरी सोलह सीटें जीती हुई हैं और एक सत्रह सत्रहवां सीट विजय चौधरी ने कहा था कि हम लोग तो सत्रह लड़े थे, एक सीट कांग्रेस जीती थी, तो सत्रह तो हमारे सीटिंग और गेटिंग वाली बात है, मतलब अब उसमें कोई समझौता उससे कम में नहीं होगा।
जी।
तो हर पार्टी इस तरह से दावेदारी कर रही है और दावेदारी के चक्कर में आप देखिए bihar में सीटें हैं चालीस और घटक दल के सभी दलों की के दावेदारी को आप गिनती करेंगे तो संतावन सीटें हो गई है।
हम्म।
लेकिन अब कल की बैठक में कहीं ना कहीं जो जिसकी हैसियत है, जो औकात है, ये जो कहिए कि जिसका जो एक लॉजिकल इन पर जाएंगे, तो उम्मीद की जानी चाहिए कि कल के बैठक में कुछ उसकी दिशा तय होगी। और उस
एक सवाल यह भी है कि जिस तरह से अभी ये भी चर्चाएं चल रही है कि खरमासवाद जो है राजनीतिक करवट लिया जा सकता है, तो कुछ जो तस्वीरें जो अभी फिलहाल बनती दिख रही है, इससे तो स्पष्ट हो रहा है ना कि आगे आने वाले समय में कुछ न कुछ तो bihar में जो है बदलाव देखा जा सकता है।
देखिए, अभी नीतीश जी की पार्टी का जो आया है स्टैंड, जो अभी तेवर दिख रहा है, तो इस बार जदयू सत्रह और सोलह सीट से कम पर लड़ने को तैयार नहीं है। और जदयू की ओर से तो स्पष्ट कह दिया गया है कि सत्रह तो हमारी सीटिंग सीट जो सोलह है एक हम लड़े थे, तो सत्रह तो है, सत्रह के अलावा जो सीटें बचती है वो लालू जी तेईस सीट में दूसरे सहयोगी हैं, इसीलिए कि जदयू से राजद की दोस्ती हुई थी। देखिए यहाँ पेच कहाँ फंसा है, पेच फंसा है कांग्रेस के लिए, पेच फंसा है वाम दलों के लिए, जो सीट उनको चाहत है, जो उनकी दावेदारी है, शायद उतना, उतनी सीट मिलने से रहा। तो अब एक जो आप सवाल कर रही हैं इसका कहीं ना कहीं तो देख लीजिए, अभी तो संक्रांति के बाद कोई इस तरह का bihar में राजनीतिक भूकंप आ रहा है, कोई क्रांति हो रही है, नीतीश जी आखिर इस पाले में तो हैं अभी, कोई बदलाव का जो संकेत मीडिया या क्यास लग रहे हैं राजनीतिक गलियारे में, तो यही ना है कि नीतीश जी उस पाले में जाएंगे, तभी ना कोई एक चेंज होगा। अभी फिलहाल सीट के लेकर देखिए, हर बार किसी गठबंधन में जब भी चुनाव नज़दीक आता है तो इसी तरह का दृश्य बनता है।
लेकिन सर सिर्फ सीट शेयरिंग की ही बात नहीं हो रही है, कई Nitish Kumar के अब इज्जत का सवाल पर सवाल बनाया है ना, तो Nitish Kumar को वो हैसियत ही जो है मिल पाई। एक तरह से कहा जाए कि जो Nitish Kumar ने पहल किया, दुल्हा बने, उ, उन तमाम चीज़ों को अगर देख लिया जाए तो वैसा उनको इज्जत नहीं दिया मिला। तो लगता है कि सब कुछ कॉम्प्रोमाइज़ करके Nitish Kumar कभी रहे नहीं हैं, तो ये बातें जो है सभी लोगों को जहन में दिख रहा है।
नहीं, अब ये अब तो सवाल कर रही हैं ऐसा कि Nitish Kumar महागठबंधन में अपमानित महसूस कर रहे हैं। देखिए, एक नाराज़गी कुछ मुद्दे को लेकर थी उनकी। एक तो ये थी कि वो सीट शेयरिंग जल्द चाहते थे, वो चाहते थे कि bihar में उन्होंने जो जातीय गणना कराई और फिर इस, इसके बाद bihar में 75 परसेंट सर्वाधिक सरकारी नौकरियों में और एडमिशन के लिए आरक्षण लागू किया। वो चाहते थे कि ये इशू को इंडिया घटक दल अपना राष्ट्रीय एजेंडा बनाए। तो आपने देखा कांग्रेस तो इस अपना एजेंडा बना लिया है। राहुल गांधी ने तो इसको बढ़ चढ़ कर कहा कि जिसकी जितनी आबादी उतनी हिस्सेदारी, लेकिन इसको चाहते थे नीतीश जी कि वो इंडिया घटक दल का एजेंडा बने। और ये अफसोस, उन्होंने खुद ही कहा कि ये तो बम्बई की बैठक में मैंने चर्चा की और इसको लोगों ने नोटिस नहीं लिया, मैंने उसको अनदेखी हो गई। ये उनकी कसक थी, ये नाराज़गी भी थी। और दिल्ली की बैठक में तो नीतीश जी के साथ और राहुल जी के साथ दोनों के साथ खेल हो गया। ममता बनर्जी ने मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम प्रस्ताव, हाँ, और लालू जी चुप बैठे रहे वहाँ और खेल हो गया वहाँ।
लालू प्रसाद यादव चुपचाप सब कुछ देखते रहे।
ममता बनर्जी ने प्रपोज किया और अरविंद केजरीवाल ने।
तो Nitish Kumar तो सब कुछ, नीतीश सब कुछ तो गेस कर रहे हैं ना इन सब चीज़ों को।
देखिए, अभी तो एक बात कही है, अभी तो सबसे अधिक जो तेवर उन चढ़ा है जदयू का दिखता है वो तो कांग्रेस पर ही है। और शुरू से कहते रहे Nitish Kumar कि हम तो जो कुछ कर रहे हैं वो कांग्रेस के की मजबूती के लिए। बीजेपी के खिलाफ नेशनल लेवल पर कौन लड़ेगा? नेश-, जदयू bihar की पार्टी है, राजद bihar की पार्टी है, सपा यूपी की पार्टी है। तो नेशनल लेवल पर जो बीजेपी से कहीं कन्फ्रंटेशन है, जो मुकाबला है, जो राजनीतिक लड़ाई संघर्ष होगा तो वो कांग्रेस करेगी। लेकिन अब एक बात है कि सारी विपक्षी पार्टियां जो क्षेत्रीय पार्टियां हैं, जो जहां है वो चाहती हैं कि उनका, आपने देखा कल बंगाल में क्या हुआ, ममता बनर्जी ने तो कांग्रेस के प्रतिनिधि से बातचीत करने से इनकार दिया, कहा कि दो सीट आप जीते हुए हैं, हम दो सीट पर हम तो देने के लिए तैयार हैं, तो बातचीत किस बात के लिए हम करेंगे।
निश्चित, निश्चित तौर पे।
तो ये तेवर जो है कहीं ना कहीं इसलिए लगता है आज भी सीटों का बंटवारा एक डिफ़िकल्ट टास्क है इंडिया गठबंधन के लिए। और कल की बैठक में अब संयोजक नीतीश जी बनेंगे कि ये फिर टलेगा, कोई ये एजेंडा ही नहीं है, हम मीडिया का क्यास है। लेकिन सीट बंटवारे की दिशा में कल जो बैठक होने जा रही है, मुझे लगता है कि जी बातें बन गई। और जो Nitish Kumar ने पहल की थी कि अधिकांश सीटों पर वन टू वन फाइट हो, वो स्थिति बनेगी, और नहीं तो फिर वही स्थिति होगी बटा विपक्ष नरेंद्र मोदी का क्या मुकाबला करेगा। तो और एक बात है, मैं ये भी मानता हूँ कि इंडिया घटक दल में जो शामिल है गैर भाजपा माने भाजपा विरोधी पार्टियां, ये चुनाव उनके अस्तित्व की लड़ाई है, ये उनके भविष्य की लड़ाई है। इस चुनाव में यदि वो बीजेपी के खिलाफ एकजुट होकर मुकाबला करने में कामयाब नहीं हुए तो आगे फिर क्या होगा, जैसा मैंने आपसे कहा, उनके भविष्य और अस्तित्व का सवाल होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था bihar के वरिष्ठ पत्रकारों में से एक Arun Pandey का। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।